Hello Freinds, तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इस टाइप का रंगोली कैसे बनाते हैं जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिए।
तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। आपको सिंपली coreldraw को ओपन कर लेना है अपने कंप्यूटर में। तो जैसे मैं अपना ओपन कर चुका हूँ coreldraw अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में। तो चलिए अब ड्रा करते हैं। सबसे पहले आपको तो आपको सर्कल ड्रा करना है। सर्कल ड्रा करने के बाद आप इस तरह से अंडाकार शेप बनाना है। उसके बाद आपको इसमें कलर फिल कर देना है, स्मार्ट फिल कर देंगे इसमें। तो चलिए कलर को इसमें फिल कर दिए। उसके बाद अपना अपने अकॉर्डिंग इस कलर को चेंज कर सकते हैं, जैसे मैंने हम जैसे हम चेंज कर कर रहे हैं। तो चलिए इसमें हम रेड कलर कर दिए। उसके बाद आपको आउटलाइन इसको नॉन कर देना है या रिमूव कर देना है। तो चलिए हम इसको अब कॉपी करेंगे। तो आपको मल्टीपल इसको कॉपी बनाना है आपको। तो सबसे पहले आपको एक टूल यूज करना है, ट्रांसपेरेंट कलर यूज करना है इसमें। तो चलिए इसमें हम ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं और इसमें वाइट कर देंगे और इसमें इसको वाइट कलर दे देना है और इसका साइज हम छोटा बड़ा कर सकते। तो देखिए इसमें ये ट्रांसपेरेंट बन गया है। फिफ्टी परसेंट ट्रांसपेरेंट बनाना है इसको। आप आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आप ए, कुछ इस तरह से ड्राफ्ट बन गया है, कुछ इस तरह से डिज़ाइन बन गया है। अब इसको कॉपी कर लेना है और कॉपी करके इसको फ्लिप कर देना है। देखिए फ्लिप हो गया और इसको सेट कर देंगे दोनों साइड में। तो कुछ इस तरह से इसका कलर बन जाएगा। और इसके बाद इसको हम ग्रुप कर देंगे।
तो दोनों को हम ग्रुप कर लेंगे सेलेक्ट करके। और उसके बाद आपको सिंपली इस पॉइंट को हम यहाँ साइड में कर देंगे। उसके बाद आपको इसका क्लोन बना लेना है। क्लोन बना लीजिए या डुप्लीकेट बना लीजिए। आपको ऐसे रख के आपको घुमाते जाना है, क्लॉकवाइज आपको घुमाते जाना है सबको, या डुप्लीकेट करते जाना है आपको। तो चलिए हम पूरा डुप्लीकेट कर लेते हैं इसका। आप एक एक करके भी कर सकते हैं और डुप्लीकेट करने के दो तीन तरीके हैं, तो आप कोई सा भी यूज कर लेंगे। चलिए ये बन गया, कुछ इस तरह से रंगोली बन गया है। उसके बाद आपको कलर फिल करते जाना है, अलग अलग कलर शेप में डालते जाना है आपको। चलिए हम डाल लेते हैं कलर। फिर उसके बाद इसमें अलग कलर डाल डाल सकते हैं। तो बारी बारी से हम सब में कलर फिल कर लेते हैं। ठीक, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। फिर आप इसमें भी आप कलर डाल सकते हैं। आप जितना जूम करके अंदर जाइएगा कलर फिल कर सकते हैं उस उसके अंदर, यह देख सकते हैं। फिर इसके अंदर भी आप डाल सकते हैं, लेकिन बहुत छोटा छोटा साइज में आएगा। तो आप देख सक देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। इस तरह से मल्टीपल रंगोली बना।